नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Aaj vijayadashmi, रांची के आठ स्थानों पर होगा रावण दहन। Aaj vijayadashmi है। आज राजधानी में आठ जगहों पर रावण दहन किया जाएगा। मोराबादी मैदान, अरगोड़ा, हुंडरू मैदान, नामकुम के सिदरौल, टांटी सिले मैदान, शालीमार मैदान, एचईसी, झखड़ा टांड व महादेव टंगरा में रावण दहन का कार्यक्रम होगा। पंजाबी हिंदू बिरादरी मोराबादी मैदान में रावण दहन का आयोजन करेगा। इसकी तैयारी पूरी कर ली गई है। अध्यक्ष सुधीर उग्गल ने कहा है कि बारिश को देखते हुए रावण सहित अन्य पुतलों को शुक्रवार को ही मोराबादी मैदान में लाया गया। तीनों पुतलों को वहां खड़ा कर साज सजावट की गई। उन्होंने कहा है कि इस बार रावण के पुतले की ऊंचाई 70 फीट, कुंभकर्ण के पैंसठ और मेघनाथ के पुतले की ऊंचाई 70 फीट होगी। वहीं रावण के 10 सिर भी लगाए गए। यहाँ शाम चार बजे से कार्यक्रम शुरू हो जाएगा। इस बार उत्तर प्रदेश के कलाकारों की ओर से जीवंत झांकी भी निकाली जाएगी। बता दें, इसके अलावा पायरो फायर वर्कर्स मुंबई व कोलकाता की टीम द्वारा आकाशीय आतिशबाजी की जाएगी। उन्होंने कहा है कि मुख्य अतिथि के रूप में मुख्यमंत्री Hemant Soren, रक्षा राज्य मंत्री संजय सेठ, विधायक सीपी सिंह सहित अन्य गणमान्य उपस्थित रहेंगे। Jharkhand में कभी भी हो सकती है चुनाव की घोषणा। Jharkhand में चुनाव की घोषणा कभी भी हो सकती है। सूत्रों के मुताबिक एक हफ्ते के अंदर ही आयोग Jharkhand और महाराष्ट्र में चुनाव की तारीखों का ऐलान कर देगा। दोनों राज्यों में नवंबर दिसंबर में मतदान कराए जाएंगे। सूत्र बताते हैं कि Jharkhand में दो से तीन चरण में चुनाव कराने की योजना बनाई गई है। राज्य निर्वाचन पदाधिकारी कार्यालय के मुताबिक राज्य में चुनाव की सभी तैयारियां पूरी करते हुए चुनाव आयोग को रिपोर्ट की जा चुकी है। मुख्य निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार के नेतृत्व में चुनाव आयोग की टीम भी तैयारियों का जायजा लेकर लौट चुकी है। बता दें, Jharkhand विधानसभा चुनाव की तिथियों का निर्धारण त्यौहार को देखते हुए किया जाएगा। इस बार 31 अक्टूबर को दीपावली और 2 नवंबर को गोवर्धन पूजा, वहीं 3 नवंबर को भाई दूज और 7 व 8 नवंबर को छठ महापर्व है, जबकि 15 नवंबर को Jharkhand स्थापना दिवस और गुरु नानक जयंती दोनों है। मतदान की तारीख तय करते हुए आयोग उक्त सभी तिथियों को ध्यान में रख रहा है। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में अब तक नहीं मिली पोशाक की राशि। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में छात्र छात्राओं को अब तक पोशाक की राशि नहीं मिली है। पहली से बारहवीं तक के अड़तीस लाख छात्र छात्राओं को पोशाक या उसकी राशि दी जानी है। बता दें, छः सौ रुपये से लेकर बारह सौ रुपये तक पोशाक के लिए छात्र छात्रा को उपलब्ध कराए जाने हैं। अगले एक हफ्ते में Jharkhand विधानसभा चुनाव की घोषणा कभी भी हो सकती है। ऐसे में अगर चुनाव के आचार संहिता लगने से पहले राशि का भुगतान नहीं हुआ तो छात्र छात्राओं को चुनाव के बाद ही राशि मिलने की संभावना है। ऐसे ही लोकसभा चुनाव के समय भी मामला फंसा था और छात्र छात्राओं को दो महीने के बाद पाठ्य पुस्तकें मिल सकी थी। वहीं एक बार फिर लग रहा है कि विधानसभा चुनाव के पूर्व पोशाक की राशि छात्र छात्राओं के खाते में जाने की संभावना कम है।
रांची में कोलकाता की तर्ज पर पूजा पंडाल। पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता के बाद अगर कहीं सबसे भव्य दुर्गा पूजा का आयोजन होता है तो वह है Jharkhand की राजधानी रांची। बता दें, कोलकाता की ही तर्ज पर यहाँ भी भव्य पंडाल बनते हैं। आकर्षक विद्युत सज्जा भी जाती है। माँ दुर्गा की भव्य प्रतिमा का निर्माण होता है। बता दें, श्री राम लला पूजन समिति पुराना Jharkhand विधानसभा मैदान में अयोध्या के श्री राम मंदिर के प्रारूप में माँ दुर्गा की विशाल प्रतिमा है, जो अद्भुत और अलौकिक प्रतीत हो रही है। रांची की इस पूजा पंडाल में प्रभु श्री राम की प्रतिमा सिलिकॉन की बनी है, जो अयोध्या में स्थापित भगवान श्री राम की प्रतिमा जैसी है। देशप्रिय क्लब एंड लाइब्रेरी में नौ पत्रिका प्रवेश के बाद पूजा शुरू हुई है। सुबह पुष्पांजलि 10 बजे से हुई, वहीं संध्या आरती के बाद शंख ध्वनि, उलूक ध्वनि और फैंसी ड्रेस प्रतियोगिताएं हुई है। सांस्कृतिक संध्या में धुनुची नृत्य प्रतियोगिता भी खास रही है। 20 साल का साइको किलर रांची से गिरफ्तार। Jharkhand के रांची में पुलिस ने एक ऐसे खतरनाक किलर को गिरफ्तार किया है जिसकी उम्र मात्र 20 साल है, लेकिन उसने इस दौरान 50 से ज़्यादा अपराध किए हैं, जिसके खिलाफ राज्य के कई थानों में इक्यावन संगीन मामले दर्ज हैं। कई बार तो वह जेल जा चुका है। आरोपी प्रदेश की बड़ी बड़ी हस्तियों को अपना शिकार बनाया है। मामले की जानकारी देते हुए रांची एसएसपी चंदन कुमार सिन्हा ने बताया कि पुलिस टीम ने प्लानिंग के तहत आरोपी को गिरफ्तार किया है। उसे पकड़ने के लिए कई टीमें बनाई गई थी। आरोपी की पहचान राजीव रंजन सिंह के रूप में हुई है, जो कि वर्तमान में वह रांची के अरगोड़ा थाना अंतर्गत हरमू हाउसिंग कॉलोनी में रहता है। हालांकि राजीव थाना किसको जिला लोहरदगा का रहने वाला है। रांची एसएसपी ने बताया है कि राजीव के विरुद्ध हत्या, लूट, डकैती, रंगदारी और आर्म्स एक्ट सहित कई संगीन अपराध में 50 से अधिक कांड दर्ज हैं। मुख्यमंत्री Hemant Soren आज मोराबादी में करेंगे रावण दहन। राजधानी रांची में हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी पंजाबी हिंदू बिरादरी के जरिए रावण दहन कार्यक्रम की तैयारी पूरी कर ली गई है। मोराबादी मैदान में 12 अक्टूबर की शाम रावण, कुंभकर्ण और मेघनाथ का पुतला दहन होगा। बता दें, पंजाबी हिंदू बिरादरी के राजेश खन्ना ने शुक्रवार को कहा है कि इस बार पैंसठ फीट का रावण, 60 फीट का कुंभकर्ण और 55 फीट की ऊंचाई वाला मेघनाथ का पुतला बनाया जा रहा है। उन्होंने कहा है कि इस बार बेहद ही खास यह है कि रावण का कपड़ा बेहद आकर्षक होगा और वाटरप्रूफ भी होगा, ताकि मौसम खराब होने या बारिश में भी रावण दहन में कोई परेशानी न हो। पंजाबी हिंदू बिरादरी की ओर से मोराबादी मैदान में आयोजित होने वाले दशहरा एवं लंका दहन कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में मुख्यमंत्री Hemant Soren शामिल होंगे। मुख्यमंत्री रावण के पुतले का दहन करेंगे, जबकि रक्षा राज्य मंत्री संजय सेठ कुंभकर्ण और पूर्व मंत्री सह विधायक सीपी सिंह मेघनाथ का पुतला दहन करेंगे।
Jharkhand में साठ हजार सहायक शिक्षक 15 अक्टूबर से हड़ताल पर। Jharkhand में साठ हजार से अधिक सहायक शिक्षक, पारा शिक्षक 15 अक्टूबर से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाएंगे। Jharkhand राज्य सहायक शिक्षक एक्शन कमेटी ने मुख्यमंत्री और राज्य के स्कूली शिक्षा और स्वच्छता विभाग को लिखित तौर पर अपने इस फैसले की जानकारी दे दी है। सहायक शिक्षकों की हड़ताल से राज्य में हजारों सरकारी स्कूल में पठन पाठन ठप हो सकता है। बता दें, राज्य में आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं की 5 अक्टूबर से जारी हड़ताल के कारण अड़तीस हजार से ज़्यादा आंगनबाड़ी केंद्र पहले से ही ठप पड़े हैं। अब सहायक शिक्षकों का कहना है कि राज्य सरकार ने वेतन और ईपीएफ को लेकर पूर्व में किए गए समझौते को लटका कर रखा है। इस मामले में 28 अगस्त को राज्य सरकार के साथ वार्ता हुई थी। राज्य सरकार ने सहायक शिक्षकों को वेतन के समकक्ष मानदेय और कर्मचारी भविष्य निधि का लाभ देने का आश्वासन दिया था। Jharkhand से मुंबई के लिए मिली एक और ट्रेन। Jharkhand के रेल यात्रियों के लिए बड़ी खुशखबरी है। इस नवरात्र दिल्ली के बाद अब मुंबई के लिए भी एक नई ट्रेन सेवा शुरू होने जा रही है। भारतीय रेलवे ने दुर्गा पूजा की नौवीं तिथि को यह खुशखबरी दी है। रेल मंत्रालय ने Jharkhand के रास्ते मुंबई के लिए एक नई ट्रेन चलाने की घोषणा की है। गया से लोकमान्य तिलक टर्मिनल के लिए नई ट्रेन को रेलवे बोर्ड की भी मंजूरी मिल गई है। बता दें, भारतीय रेलवे ने बताया है कि एक नई ट्रेन की शुरुआत की जा रही है जो गया से मुंबई के लोकमान्य तिलक टर्मिनल के बीच चलेगी। बाईस तीन सौ अंठावन गया लोकमान्य तिलक एक्सप्रेस ट्रेन शाम को सात बजे गया से रवाना होगी। यह ट्रेन Jharkhand की राजधानी रांची के टाटा सिल्वे से होते हुए झारसुगुड़ा और नागपुर के रास्ते मुंबई के लोकमान्य तिलक टर्मिनल तक जाएगी। यह ट्रेन गया से बुधवार को खुलेगी और मुंबई के लोकमान्य तिलक टर्मिनल से शुक्रवार को चलेगी। दुर्गा पूजा में नानी घर आए दो सगे भाई तालाब में डूबे। Jharkhand के साहेबगंज जिले में उत्सव का माहौल उस वक्त मातम में बदल गया जब एक ही परिवार के दो लड़के तालाब में डूब गए। देखते ही देखते दुर्गा पूजा की खुशी का माहौल गम में तब्दील हो गया। घटना साहेबगंज जिले के राजमहल थाना क्षेत्र के कोठी बगीचा गांव की है। गांव में तालाब में नहाने के क्रम में दो किशोर के डूबने से मौत हो गई। बता दें, बिहार के भागलपुर जिले के पीरपैती निवासी रामनंद यादव के पुत्र शिव यादव और अजीत यादव दुर्गा पूजा में नानी के घर कोठी बगीचा घूमने आए थे। एम्बुलेंस कर्मियों ने 24 अक्टूबर से हड़ताल पर जाने की दी चेतावनी। अगर यही स्थिति रही तो आने वाले दिनों में Jharkhand के गरीब रोगियों को एम्बुलेंस से अस्पताल पहुंचाना मुश्किल हो जाएगा। बता दें, 108 एम्बुलेंस कर्मियों ने हड़ताल पर जाने की चेतावनी दे दी है। ये लोग अपने बकाया वेतन के भुगतान की मांग कर रहे हैं। एम्बुलेंस का संचालन करने वाली एजेंसी के कर्मियों को त्यौहार के सीजन में भी वेतन नहीं मिला है। एजेंसी पर वेतन का भुगतान करने के लिए दबाव बनाने के तहत कर्मियों ने हड़ताल पर जाने का मन बना लिया है। कहा है कि अगर उनके बकाया वेतन का भुगतान नहीं दिया गया तो 24 अक्टूबर से Jharkhand में 108 एम्बुलेंस सेवा को ठप कर दिया जाएगा।
Jharkhand के सभी सरकारी अस्पतालों में होगी आंखों की सर्जरी। अब Jharkhand के सभी जिलों के सदर अस्पतालों में फेको पद्धति से आंखों की सर्जरी होगी। स्वास्थ्य विभाग ने राज्य के 20 जिलों के सदर अस्पतालों के लिए एक एक फेको मशीन खरीदने की स्वीकृति प्रदान कर दी है। इनमें रांची, दुमका, पलामू तथा हजारीबाग को छोड़कर सभी जिले सम्मिलित हैं। इन जिलों में पहले से ही यह सुविधा बहाल है। स्वास्थ्य विभाग ने इस नई योजना के लिए पाँच पॉइंट एक नौ करोड़ रुपए की प्रशासनिक स्वीकृति प्रदान करते हुए राशि संबंधित जिलों को जारी कर दी है। फेको मशीन के लिए अधिकतम दर भी तय कर दी गई है। बता दें, रांची सिविल सर्जन की रिपोर्ट पर यह सांसद मद से खरीदी गई मशीन की दर को ही आधार बनाकर यह स्वीकृति प्रदान की गई है। Jharkhand के किसानों को दो नंबरों से आ रहा साइबर अपराधियों का कॉल। Jharkhand के किसानों के खाते पर साइबर अपराधियों की नज़र है। बता दें, इसका डेटा चुराने के लिए साइबर अपराधी नया तरीका अपना रहे हैं। प्रधानमंत्री कार्यालय का हवाला देकर राज्य के कृषि पदाधिकारियों से किसानों का डाटा मांगा जा रहा है। कहा जा रहा है कि बिरसा प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की राशि किसानों के खाते में स्थानांतरित करना है, उनका डाटा उन्हें तत्काल उपलब्ध कराया जाए। इसका खुलासा तब हुआ जब कृषि विभाग के अधिकारियों ने इसे लेकर केंद्र सरकार के अधिकारियों को संपर्क किया। वहां से ऐसे किसी प्रकार का डेटा नहीं भेजने की बात कहने पर विभाग सतर्क हो गया है। विभाग की ओर से राज्य के सभी कृषि पदाधिकारियों को पत्र लिखकर इसकी जानकारी दी गई है। पत्र में कहा गया है कि किसी भी हाल में किसानों का डाटा किसी को शेयर नहीं किया जाए। Jharkhand में Gogo didi Yojana से सियासी भूचाल। बीजेपी की Gogo didi Yojana के ऐलान के बाद Jharkhand में सियासी भूचाल मच गया है। झामुमो ने जहां इस योजना को फर्जी बताते हैं तो वहीं बीजेपी लोगों से लगातार फॉर्म भरवा रही है। बीजेपी की Gogo didi Yojana को लेकर कई लोगों के मन में कई सवाल उठ रहे हैं। बता दें, Jharkhand में चुनाव से पहले भाजपा ने Maiya Samman Yojana के जवाब में Gogo didi Yojana की घोषणा की है। इस योजना के तहत प्रत्येक महिलाओं और बेटियों को इक्कीस सौ रुपये प्रति महीना और अधिकतम पच्चीस हज़ार दो सौ रुपये साल में दिए जाने का दावा किया गया है। गोगो संथाली भाषा का शब्द है जिसका अर्थ माँ होता है, यानी इस योजना का अर्थ माँ दीदी योजना कह सकते हैं। बीजेपी की तरफ से दावा किया गया है कि Jharkhand राज्य के हर गरीब परिवार की महिला और बेटी योजना से लाभ उठा सकती है। धनबाद के फेमस होटल में छापेमारी, छह महिला और पुरुष को उठाया। बोकारो पुलिस ने शुक्रवार को धनबाद थाना के लिडसे क्लब के पास स्थित कोल्डफील्ड होटल में छापेमारी किया है। यहां से छह महिला व एक पुरुष को हिरासत में लेकर अपने साथ ले गई। मामला दुर्गा पूजा के दौरान मेला घूमने के लिए निकलने वाली महिलाओं को चेन छिनतई से जुड़ा हुआ बताया जा रहा है। बता दें, मामले में बताया जाता है कि एक पुरुष और सभी महिलाएं यहां कोलफील्ड होटल में ठहरे हुए थे। करीब दो बजे बोकारो पुलिस की टीम यहां पहुंची और होटल से ही इन सभी को हिरासत में ले लिया।
इनके पास काफ़ी बैग और सामान था। पुलिस की माने तो मेला घूमने आने वाली महिलाओं के गहने उड़ाने के लिए ये सभी यहाँ पहुँचे थे। इन सभी के एक गैंग को बोकारो में पकड़ा गया है। उन्हीं से मिली सूचना पर बोकारो पुलिस ने धनबाद में छापेमारी की है। इन्हें हिरासत में लेने के बाद पुलिस सभी को बोकारो ले चली गई है। आईटीआई का बोर्ड लगाकर बना रहे थे नकली शराब। Jharkhand विधानसभा चुनाव की घोषणा से पहले ही पूरे राज्य में नशीले पदार्थों के खिलाफ अभियान तेज हो गया है। सरायकेला खरसावां जिले के गम्हरिया थाना क्षेत्र में तकनीकी शिक्षण संस्थान की आड़ में शराब की फैक्ट्री चल रही थी। गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस ने छापेमारी की तो इसका भंडाफोड़ हुआ है। बता दें, आदित्यपुर अंचल के उत्पाद अवर निरीक्षक ने यह जानकारी दी है। पूर्वी सिंहभूम के जिला मुख्यालय जमशेदपुर से सटे आदित्यपुर अंचल के उत्पाद अवर निरीक्षक नीरज कुमार ने शुक्रवार को बताया कि गम्हरिया थाना क्षेत्र के छोटा गम्हरिया में उत्पाद विभाग ने गुप्त सूचना के आधार पर तकनीकी शिक्षण संस्थान के नाम से संचालित आईटीआई सेंटर व एक भवन में छापेमारी की। अभियान के दौरान टीम ने दोनों घरों से सत्रह ड्रम नकली शराब, शराब कंपनियों के स्टिकर, सैकड़ों नए ढक्कन, नकली शराब, क्यूआर कोड बनाने वाली मशीन एवं पैकिंग और सीलिंग मशीन भी बरामद की गई है। गुमला के दो गांवों में नेताओं के प्रवेश पर रोक। गुमला जिले के विष्णुपुर विधानसभा क्षेत्र अंतर्गत घाघरा प्रखंड के दीरगांव व बिमरला पंचायत में नेताओं के प्रवेश पर रोक लगा दी गई है। ग्रामीणों ने बैठक कर निर्णय लिया है कि अगर सड़क नहीं बनी तो इस बार विधानसभा चुनाव में वोट नहीं देंगे। ग्रामीणों ने कहा है कि Jharkhand गठन के 24 साल हो गए, परंतु कभी दीरगांव व बिमरला पंचायत की जर्जर सड़क चुनावी मुद्दा नहीं बनी। अब तक किसी राजनीतिक पार्टी ने सड़क बनवाने की पहल भी नहीं की। बैठक में दोनों पंचायतों के करीब 2000 ग्रामीण शामिल हुए थे। बता दें, गुमला जिला का दीरगांव व बिमरला पंचायत घोर नक्सल प्रभावित है। भाकपा माओवादी जेजेएमपी झागुर गुट इस क्षेत्र में सक्रिय हैं। पलामू में बाइक सवार तीन लोगों को ट्रक ने रौंदा। पलामू जिले के छतरपुर थाना क्षेत्र के रुदवा गांव के समीप मेदिनीनगर औरंगाबाद जाने वाली एनएच अंठानवे सड़क पर एक ट्रक ने बाइक से जा रहे तीन लोगों को कुचल डाला है, जिससे दादी और पोते की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि बाइक चला रहा व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हो गया। घटना गुरुवार देर रात की है। जानकारी के अनुसार गुरुवार की देर रात करीब नौ बजे के बीच पलामू के रुदवा गांव का रहने वाला सुनील सिंह अपने पाँच वर्षीय भतीजा गौतम कुमार को छतरपुर से इलाज कराकर मां एतवरिया कुंवर के साथ बाइक पर सवार होकर देर रात घर लौट रहा था। मां भद्रकाली मंदिर में नवमी के दिन दी गई संधि बलि। Jharkhand के विभिन्न मंदिरों और पूजा पंडालों में मां दुर्गा के दर्शन के लिए भक्तों की भीड़ उमड़ रही है। महाअष्टमी के बाद शारदीय नवरात्र के नौवें दिन मां भद्रकाली मंदिर में मां सिद्धिदात्री की पूजा हुई। इससे पहले सुबह छह बजकर बावन मिनट पर संधि बलि दी गई, जिसमें हजारों श्रद्धालु शामिल हुए।
श्रद्धालुओं ने विधि विधान के साथ माता की पूजा की। उसके बाद निर्धारित समय पर बलि दी गई। मां भद्रकाली मंदिर में होने वाली संधि बलि में बिहार समेत कई प्रदेशों के हजारों श्रद्धालु शामिल हुए, जहां भुआ, ईख, सेब, नारियल व केला की बलि दी गई। इसके बाद मां भद्रकाली की महाआरती कर हवन पूजन किया गया। सीएम हेमंत की जनता से अपील, केंद्र से मांगे बकाया पैसा। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने एक बार फिर केंद्र सरकार के पास बकाया एक पॉइंट तीन छः लाख करोड़ रुपए का मुद्दा उठाया है। अपने आधिकारिक एक्स हैंडल पर पोस्ट करते हुए श्री सोरेन ने राज्य की जनता से अपने हक के लिए आवाज़ उठाने का आह्वान किया है। सीएम ने लिखा है, क्या आपने कभी सोचा है कि किसी भाजपा नेताओं ने राज्यवासियों का बकाया एक पॉइंट तीन छः लाख करोड़ रुपए क्यों नहीं मांगा? Jharkhand ने पिछले तीन लोकसभा चुनावों में बारह चौदह, बारह चौदह, नौ चौदह सांसद भाजपा को जिताए, फिर भी उन्होंने हम झारखंडियों का हक क्यों नहीं मांगा? cm Hemant Soren ने लिखा है कि मुझे एक बोगस मामले में जेल में डाला गया क्योंकि वे मुझे चुप कराना चाहते हैं। वे चाहते हैं कि मैं अपने राज्य का हक मांगना छोड़ दूं। वे मुझे वापस जेल डाल दे, तब भी मैं मरते दम तक संघर्ष करूंगा और हक मांगूंगा। गुमला में दुर्गा पूजा के दिन खेल खेल में गई जान। Jharkhand के गुमला जिले में दुर्गा पूजा के दिन एक बच्चा बिजली के खंभे पर चढ़ गया। बिजली की तार की चपेट में आने से झुलस कर उसकी मौत हो गई। घटना गुमला के विष्णुपुर प्रखंड के गुरदरी थाना क्षेत्र की है। थाना इलाके में चौरा पाठ निवासी अजय मुंडा का आठ साल का बेटा चित मुंडा खेल खेल में ग्यारह हजार वोल्ट के तार की चपेट में आ गया, उससे उसकी मौत हो गई। चित मुंडा शुक्रवार को सुबह दस बजे गांव के बगल में एक तालाब में दोस्तों के साथ नहाने गया था। नहाने के बाद सभी बच्चे बिजली पोल के आसपास खेलने लगे। तभी तालाब के समीप बने एक बिजली के पोल पर चित मुंडा चढ़ने लगा। उस पोल पर से ग्यारह हजार वोल्ट का तार गुजर रहा था। पोल पर चढ़ते चढ़ते वह तार के करीब चला गया। तार से वह कुछ ही दूरी पर था, लेकिन बिजली ने उसे अपनी ओर खींच लिया। धन्यवाद।